नमस्कार शिक्षक बंधुओं, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Swara Unacademy classes पर। जैसा कि आप मॉड्यूल नाइन पर पहुँच गए होंगे प्रशिक्षण करते हुए, इसके पहले आप मॉड्यूल आठ तक कंप्लीट कर लिए होंगे, मैं उम्मीद करता हूँ। और आज आप यहाँ पर आप पढ़ेंगे गणित का शिक्षा शास्त्र यानी मॉड्यूल नाइन और उसकी Gatividhi तीन और छः और उसकी mukkya prashnotri, सब कुछ एक साथ लेकर मैं हाजिर हूँ। और ये निष्ठा प्रशिक्षण कार्यक्रम दीक्षा ऐप पर चल रहा है। मैं उम्मीद करता हूँ अगर आप अब चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब अवश्य करेंगे मेरे चैनल को, क्योंकि आपको एक ही प्लेटफॉर्म पर सारी चीज़ें मिलती रहेंगी इसी तरीके से। तो आइए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। यहाँ पर सबसे पहले हम Gatividhi तीन करेंगे, अपनी समझ की जांच करेंगे Gatividhi तीन में। तो आइए शुरू करते हैं। देखिए Gatividhi तीन, अपनी समझ की जांच करें, आपके सामने है। यहाँ पर आप इससे आगे, इस जगह से आगे बढ़ जाइए। जैसे ही आप आगे बढ़ेंगे तो आपको एक क्वेश्चन मिलेगा। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन है कि छात्र जोड़ के तथ्यों के साथ पूरी तरह से सहज है, यानी जोड़ कंप्लीटली कर लेता है, जैसे आठ प्लस पाँच जोड़ लेगा, लेकिन यह नहीं जानता कि इस तथ्य को अड़तीस प्लस पाँच समस्या के लिए कैसे बढ़ाया जाए। यहाँ कौन सी वैचारिक समझ में को मजबूत करने की आवश्यकता है। तो अभिव्यक्ति या समीकरण नहीं, तो यहाँ पर जो आपका ऑप्शन होगा वो ऑप्शन होगा स्थानिक मान, यानी स्थानिक मान की उसकी समझ की को और मजबूत करना होगा। तो इस प्रकार अब हमारा आंसर जो होगा वो स्थानिक मान होगा। तो आइए स्थानिक मान जैसे ही हम आगे टिक करेंगे तो देखेंगे कि एक ही क्वेश्चन इसमें था और एक क्वेश्चन को अब यहाँ पर हम सबमिट कर, आप यहाँ देखेंगे कि आपका स्कोर जो है कंप्लीट हो जाता है वन बाई वन से। आप यहाँ से आप एग्जिट कर सकते हैं, एग्जिट कर जाएंगे और अगली गतिविधि की तरफ चलते हैं, Gatividhi छः की तरफ। अब यहाँ पर देखेंगे Gatividhi छः, अपनी समझ को, अपनी समझ की जांच करें। तो Gatividhi छः अब यहाँ पर हम करेंगे। यहाँ पर हमें सही विकल्प का चुनाव करना है, सही और गलत विकल्पों का यहाँ हमें चुनाव करना होगा। तो आइए चलते हैं, पहला सवाल हम देखते हैं कि निम्न में से कौन सी विधि आप भिन्न अंकों का परिचय देने के लिए उपयोग करते हैं। तो कौन सी, यहाँ पर ऑप्शंस आपके सामने हैं, चाक और बात, बात विधि, सभी बच्चों, आप देखेंगे बच्चों को उसके स्थानीय संदर्भ में आधा एक चौथाई का उदाहरण देना, कोई अन्य, कृपया निर्दिष्ट करें या गतिविधि का उपयोग करना, इस तरीके के ऑप्शंस इसमें काफ़ी ज़्यादा दिए गए हैं। तो आप देखेंगे कि कौन सा हमें करना है। इसमें सबसे ज़्यादा उपयुक्त जो आंसर होगा हमारा वो होगा गतिविधि का उपयोग करना, यानी इसका ये ऑप्शन सही होगा। तो इसे हम टिक करेंगे और आगे की तरफ बढ़ जाएंगे। देखेंगे एक क्वेश्चन था, उसे हम अब यहाँ पर सब आप देखेंगे कि यहाँ जो आपका स्कोर होगा वो स्कोर वन बाई वन करके कंप्लीट हो जाता है और हमें वन मार्क्स कंप्लीट यहाँ मिल जाता है। अब आइए एग्जिट कर जाते हैं यहाँ से। एग्जिट करने के बाद सीधा मिलते हैं prashnotri। देखिए यहाँ पर prashnotri अपलोड हो रही है और हम ये दस क्वेश्चंस करेंगे। इसमें से सिक्स सवाल सही होने अनिवार्य हैं, वरना आपको सर्टिफिकेट प्राप्त नहीं होगा। तो पहला क्वेश्चन है, इनमें से किसे गणित को आनंददायी बनाने की ज़रूरत नहीं है? तो यहाँ जो हमारा ऑप्शन सही होगा वो ऑप्शन सही होगा केवल समस्याओं के बारे में छात्रों को बताना, ये इसका ऑप्शन सही होगा। तो इसको हम टिक कर देते हैं और आगे बढ़ जाते हैं। व्यंजक एक्स प्लस टू है तो ये क्या है? सिर्फ दो प्रतीकों की नियुक्ति, किसी ज्ञात और अज्ञात संख्याओं के बीच का ये संबंध है। तो ये ऑप्शन इसका सही होगा और आगे बढ़ जाएंगे। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही नहीं है? गणित सिखाने में खेल का उपयोग किया जाता है, तो इसका जो ऑप्शन होगा वो बच्चों की, देख लें, बच्चों की ऊर्जा और समय की बर्बादी के लिए। तो यहाँ पर जो हमारे पास आएगा वो हो जाएगा कि बच्चों, ऑप्शन जो हमारा सही होगा वो बच्चों की ऊर्जा और समय की बर्बादी के लिए। तो यहाँ हम इसको टिक करके आगे बढ़ जाएंगे। आपके ऑप्शंस चेंज हो सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर जो है इसको आप इस जगह से बड़ा कर लेंगे। यहाँ पर देखिए इस जगह पर एरो बना हुआ है, यहाँ से इसको बड़ा कर लीजिए, ये आपको हाफ दिख रहा है, देखिए कंप्लीट आ गया। फिर इसको पहले पढ़ लीजिए, फिर इसके ऑप्शंस को आप टिक कर सकते हैं। तो यहाँ संदर्भों पर विचार करें। एक पेड़ के नीचे खड़ा एक व्यक्ति आदमी अपने बाईं ओर पंद्रह किलोमीटर वो चलता है। आप समझ लीजिए कि वो बाईं ओर अपनी पंद्रह मीटर चलता है और उस स्थान पर से एक व्यक्ति, एक और व्यक्ति अपने दाईं ओर चल बीस मीटर की तरफ चलता है। तो वहाँ से जो खड़ा होगा व्यक्ति आया है वो अपनी दाईं ओर बीस मीटर चलता है। अवनी और शुभम पांच मंजिल इमारत की तीसरी मंजिल पर खड़े हैं। अवनी चौथी मंजिल की ओर पंद्रह कदम ऊपर जाती है और शुभम पंद्रह कदम नीचे दूसरी मंजिल की ओर जाता है। सबिता ने बैंक से दस हज़ार रुपये निकाले और रमन्ना ने बैंक से पाँच हज़ार रुपये जमा कराए। तो ये इन सभी संदर्भों पर विचार करना है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो विचार करके हमें आंसर इसका मिलेगा, तो आप यहाँ पर देखेंगे ये चार ऑप्शंस दिए गए हैं आपको। तो इन चारों ऑप्शंस पे आपको टिक करना है। तो यहाँ जो ऑप्शन आपका सही होगा वो पूर्णांक आंसर इसका सही होगा और हम इसको टिक करके आगे बढ़ जाते हैं। इनमें से कौन सा बयान सही नहीं है, यानी बयान सही नहीं की तरफ हमें गौर करना है। तो गणित की पढ़ाई करते समय बच्चे सीखते हैं, तो बच्चे सीखते हैं तो यहाँ पर जो हमको सीखना है वो गणितीय बयानों को याद करना, यानी ऑप्शन जो हमारा पहला इसका ऑप्शन है वही इसका ऑप्शन सही है। तो इसको हम टिक करके आगे की तरफ बढ़ जाते हैं। अगला क्वेश्चन, गणित कक्षा में बच्चों को क्या चाहिए? तो गणितीय अवधारणाओं के बारे में उनके विचारों को पेश कर और चर्चा करना आवश्यक यानी करना चाहिए, यानी पहला ऑप्शन ही इसका सही है, आगे पढ़ने की ज़रूरत नहीं। एक प्रासंगिक स्थिति पर काम करते हुए छात्र से उम्मीद है कि वो इसमें क्या करे, तो इसमें देखिए इसमें वो शामिल, यानी क्या हम उम्मीद करेंगे कि वो इसमें शामिल गणितीय सिद्धांत की वो पहचान कर सके, तो यानी ऑप्शन हमारा ये सही हो जाएगा। गणित में की गई गतिविधियां क्या होती हैं, तो इसके बारे में हम देख सकते हैं कि छात्रों की जो है खुशी में, छात्रों की खुशी में जो है गणित की अवधारणाओं को ढूंढने में के योग्य बनाती हैं। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन जो सही हो जाएगा वो यही पहला ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। अगली तरफ देखते हैं कि प्राथमिक स्तर पर गणित सीखने के मूल्यांकन के लिए इस पर ध्यान दिया जाना चाहिए। तो इसका ऑप्शन जो सही होगा वो ऑप्शन देखते हैं इसमें कि बच्चे कैसे सीखते हैं, तो बच्चे कैसे सीखते हैं यानी इसका पहला ऑप्शन सही होगा। आपके ऑर्डर्स चेंज हो सकते हैं ऑप्शंस के, उनका ध्यान रखिएगा। फिर अगला सवाल हमारा, गणित यह विकसित करने में मदद नहीं करता, कल्पना नहीं करता क्या? शारीरिक शक्ति, यानी शारीरिक शक्ति से कोई भी मदद नहीं करता, तो यानी ऑप्शन हमारा सही होगा शारीरिक शक्ति। देखिए दस क्वेश्चंस थे, दसों क्वेश्चंस को हमने यहाँ पर कंप्लीट कर लिया है। अब आगे की तरफ हम बढ़ेंगे और सबमिट कर देंगे। सबमिट करने के बाद देखते आप देखेंगे कि यहाँ स्कोर जो आपको प्राप्त हुआ है वो दस आउट ऑफ दस यानी टेन आउट ऑफ टेन आपको मिलता है। यानी इस प्रकार आपकी प्रश्नोत्तरी गतिविधियाँ सभी चीज़ें एक ही वीडियो में उपलब्ध हो गई हैं, आप आसानी से इसे कर सकते हैं। अब मिलते हैं अगले वीडियोस में अगली इसी तरीके की यूज़फुल इन्फॉर्मेशन के लिए। अगर आपको अच्छा लगा तो आप सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिले, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।